नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है इस वीडियो में। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे इंडिया कंट्री के सारे सिटीजन्स के बारे में, यानी कि जो भी नागरिक हैं, जो भी लोग इंडिया में रहते हैं, चाहे वो किसी भी राज्य में रहते हो, एज अ रेसिडेंट, यानी कि उनका जो निवास है जहां वो रहते हैं, वो इंडिया में अगर किसी भी राज्य में रहते हैं, चाहे वो आप उत्तराखंड में, उत्तर प्रदेश, दिल्ली, हरियाणा, छत्तीसगढ़, चंडीगढ़, कर्नाटका, केरला, असम, त्रिपुरा, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, मणिपुर, मेघालय, ऐसी जगहों से अगर आप रहना, यानी आप वहाँ से बिलोंग करते हैं या वहाँ रहते हैं, इनमें से किसी भी जगह में आप रहते हैं तो, और एक परमानेंट रेजिडेंस के तौर पर, मतलब आप वहीं के नागरिक हैं, इंडिया कंट्री में आप किसी भी राज्य से अगर वहाँ के नागरिक हैं, वहाँ रह, वहाँ के रहने वाले हैं, तो आपके लिए वीडियो बहुत ही खास होने वाला है, क्योंकि यहाँ पर AIIMS Raipur छत्तीसगढ़ राज्य से, इंडिया के छत्तीसगढ़ राज्य से AIIMS Raipur के अंदर आपकी वैकेंसी निकाली गई है मेडिकल डिपार्टमेंट में। जैसे कि आप जानते हैं, All India Institute of Medical Science यानी AIIMS, जिसके हॉस्पिटल्स आप जानते हैं कि हर स्टेट में आज के टाइम पे अवेलेबल है। यानी आप देखेंगे तो इंडिया कंट्री में आपके जितने भी राज्य हैं, ऑलमोस्ट सब राज्यों में AIIMS है। तो वहाँ पर एक AIIMS जो छत्तीसगढ़ में रायपुर के अंदर जो AIIMS हॉस्पिटल है, उसके अंदर यहाँ पर वैकेंसी निकाली गई है, वह भी अलग-अलग डिपार्टमेंट में। जैसे कि आप जानते हैं, एक हॉस्पिटल के अंदर बहुत तरह-तरह के डिपार्टमेंट होते हैं। कोई ऑपरेशन डिपार्टमेंट होता है, कोई सर्जरी डिपार्टमेंट होता है, कोई, अ, कोई हड्डियों का डिपार्टमेंट होता है, कोई किसी चीज़ का डिपार्टमेंट होता है और कोई किसी चीज़ का डिपार्टमेंट होता है। तो उसी से रिलेटेड ये वीडियो होने वाला है, क्योंकि यहाँ पर आपका AIIMS Raipur छत्तीसगढ़ के अंदर नोटिफिकेशन निकाला गया है वैकेंसी यानी रिक्रूटमेंट कराने के लिए। यहाँ पर टोटल 98 वैकेंसियाँ निकाली गई हैं टोटल, और ये पूरे इंडिया के कैंडिडेट्स के लिए रहेंगी। मतलब ये सिर्फ छत्तीसगढ़ के लोगों के लिए नहीं, बल्कि हर राज्य का कैंडिडेट जो कि इंडिया में रहता है वो इस जॉब पर Apply कर सकेगा। तो हम वही जानेंगे वो कौन-कौन से अलग-अलग डिपार्टमेंट है जिसके, या अलग-अलग ऐसी कौन सी फील्ड है जिसके ऊपर यहाँ पर कैंडिडेट Apply कर सकेगा अपनी क्वालिफिकेशंस के बेस पर। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूँ, यहाँ पर जो वैकेंसी तो मैंने आपको बता ही दी है, लेकिन साथ में मैं आपको ये बता दूंगा यहाँ पर नोटिफिकेशन के अंदर कि यहाँ पर एलिजिबिलिटी, सिलेक्शन प्रोसीजर क्या रहेगा, साथ में क्वालिफिकेशंस कितनी मांगी जाएगी अलग-अलग पोस्ट की, Salary क्या होगी, Work क्या होगा, फॉर्म की Fees क्या होगी, कब तक फॉर्म भरे जा सकते हैं, किस मोड में फॉर्म भरे जाएंगे, फॉर्म का फॉर्मेट क्या होगा, एक एक चीज़ इस वीडियो से रिलेटेड डिस्कस की जाएगी।
तो सबसे पहले ये जो मेन वेबसाइट है आपकी, जो कि है AIIMS Raipur की, तो यहाँ पर आपको यहाँ पर notification देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आपको रिक्रूटमेंट वाले सेक्शन में वैकेंसीज में आप जाएंगे तो वहाँ पर ही आपको notification दिखेगा। और दूसरा वीडियो के सही नीचे भी आपको दिख रहा होगा जो कि इस जॉब का notification है, और Application Link भी आपको वहीं मिल रहा होगा। एक एक चीज़ वीडियो के सही नीचे आपको दिख रही होगी। और ये एक आप पता ही है कि फॉर्म की डेट्स होती हैं, उसके साथ ही हमें Apply करना होता है, तो डेट्स को ध्यान में रखते हुए आपको चलना होगा। तो हम चलते हैं डायरेक्ट notification की तरफ। ये आपका notification है। Notification में ये बोला गया है कि रिक्रूटमेंट जो है वो senior residents की है, senior residents पोस्ट की है। अब ये senior residents अब अलग-अलग डिपार्टमेंट्स के हो सकते हैं, मतलब आप समझिए अलग-अलग जो डिपार्टमेंट है उसमें आपका जो senior resident की पोस्ट है जो कि एक नॉन एकेडमिक पोस्ट है, और इसमें आप देखेंगे तो बहुत सारे अलग-अलग डिपार्टमेंट में, तो आपके डिपार्टमेंट की पोस्ट जो आपके डिपार्टमेंट वाइज आप सीनियर रेजिडेंट्स होंगे उस पोस्ट के लिए, उस फील्ड में आप जो AIIMS Raipur के अंदर होंगे। सेम दूसरी पोस्ट जो अगर दूसरे जो डिपार्टमेंट वाले अगर Apply करते हैं किसी दूसरे डिपार्टमेंट तो वो डिपार्टमेंट में, तो वो कैंडिडेट उस डिपार्टमेंट का senior resident होगा जो कि नॉन एकेडमिक पोस्ट है। और ये आप जान लीजिए कि एक सरकारी जॉब है क्योंकि और ये ऑल ओवर इंडिया का कैंडिडेट Apply कर सकता है, मतलब पूरे इंडिया में कहीं से भी इस जॉब पर Apply कर सकता है कैंडिडेट। और ये गवर्नमेंट जॉब तो है ही, और साथ में ये छत्तीसगढ़ के रायपुर AIIMS के अंदर रहने वाली है। आप देखेंगे ये जो है रेसिडेंसी स्कीम के तहत ये वैकेंसी निकाली गई है, और यहाँ पर फॉर्म की डेट आपकी ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ सितंबर रहेगी, यानी उनतीस सितंबर तक जो चाहे फॉर्म भर दे इस जॉब पर, इसके बाद नहीं भरा जा सकता है। अब नेक्स्ट यहाँ पर यह है, in an apex health care institute established by the ministry. अब ये, ये कब हुआ था, AIIMS Raipur कब बनाया गया था, कब स्टार्ट हुआ था, तो ये ministry of health and family welfare को देखते हुए, और मिनिस्ट्री जो ministry of health and welfare family welfare है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का, जैसे कि आप जानते हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अलग-अलग मिनिस्ट्री हैं, जैसे मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस है, मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन है, ministry of home and affairs है, मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस है, और मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर है, और बहुत सारे अलग-अलग फील्ड्स के मिनिस्ट्री हैं। तो उसी तरीके से एक मिनिस्ट्री हेल्थ से रिलेटेड जो है, हेल्थ का है, वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का, उसके अंदर जो आपके प्रधानमंत्री स्वास्थ्य सुरक्षा योजना यानी P M S S Y, ये एक योजना है, इसके ही तहत आपकी ये वैकेंसी निकाली गई है। डायरेक्टर AIIMS Raipur ने इनवाइट करा है, मतलब जो AIIMS Raipur को मेन हैंडल कर रहे हैं, जो मेन उसके डायरेक्टर हैं, उन्होंने एप्लीकेशन इनवाइट करे हैं। और ये एक गूगल फॉर्म के फॉर्मेट में रहेंगे, मतलब आप जानते हैं जैसे गूगल पे हम फॉर्म भरते हैं किसी वैकेंसी के, हमने देखे होंगे कई बार हमें गूगल फॉर्म से भी Apply करने पड़ते हैं जॉब पर, तो सेम ये गूगल फॉर्म से आप Apply करेंगे फ्रॉम इंडियन नेशनल्स, मतलब जो भी भारतीय नागरिक हो, मतलब आप समझ सकते हैं कि हर स्टेट वाला एलिजिबल रहेगा जो भी इंडिया के अंदर आता है।
अब इसमें आता है senior resident non academic post के लिए, और इसमें बोला गया है for the tenure period of up to three years for the department mention, मतलब आपको तीन साल तक करना है यहाँ पर अपना अपना काम, वो बोला गया है जो कि एनेक्सर व ए में है। अब मैं आपको बताऊंगा ये जो तीन साल आपको काम करने को बोले जा रहे हैं इस पोस्ट पर, तो ये क्या कंफर्म्ड है कि तीन साल ही, या इससे रिलेटेड जो भी बात होगी हम इसके आगे डिस्कस करने वाले हैं, जो कि एनेक्सर ए के अंदर लिखा हुआ है। अब यहाँ पर डिटेल्ड एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया यही है कि ये ग्रुप ए की पोस्ट है, मतलब आप समझ सकते हैं कि काफ़ी अच्छी पोस्ट है, बड़ी पोस्ट है, ग्रुप ए की पोस्ट है। लेवल्स आप जानते हैं कि ग्रुप ए बी सी अलग अलग होते हैं, चाहे वो गवर्नमेंट जॉब हो या फिर प्राइवेट, हर तरह में, हर में आपके ग्रेड और ग्रुप्स डिवाइड किए होते हैं, जिससे कि कैंडिडेट को पता लग सके कि उसका जॉब का लेवल किस पोस्ट, उस पोस्ट का क्या लेवल है, उस ऑफिस में उसकी क्या रिस्पेक्ट रहेगी या क्या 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 उसके राइट्स रहेंगे, क्या क्या उसको फ़ायदे रहेंगे, और अपने आप को समझ सके वो कि वो किस पोस्ट पर जॉब कर रहा है। तो इस हिसाब से ग्रुप ए है। और पे बैंड आप जानना चाहेंगे तो sixty seven thousand seven hundred rupees यानी लेवल इलेवन आपको मिल रहा होगा यहाँ पर। और सेल नंबर एक एज पर सेवन्थ सीपीसी के तहत प्लस यूजुअल अलाउंस जो भी आपको मिलते हैं, मतलब जो नॉर्मल अलाउंस मिल जाते हैं वो मिलेंगे, इंक्लूडिंग एनपीए, एनपीए भी मिलेगा। और अपर एज यहाँ पर रहेगी फोर्टी फाइव, यानी कि पैंतालीस साल तक के कैंडिडेट इस पर अप्लाई कर सकेंगे। मतलब जो कैंडिडेट कंप्लीट हो चुके हैं फोर्टी फाइव ईयर्स को, वो अप्लाई नहीं करेंगे, उसके बिलो वाले अप्लाई करेंगे। और Salary मैंने आपको बताई कि sixty seven thousand seven hundred ये आपको पर मंथ मिल रही होगी। एसेंशियल क्वालिफिकेशन यही है कि यहाँ पर पोस्ट ग्रेजुएट मेडिकल डिग्री होनी चाहिए आपकी, चाहे वो एमडी में हो, एमएस में हो, डीएनबी में हो, डिप्लोमा में हो, इनमें या फिर in respective discipline from a recognised university institute, किसी भी यूनिवर्सिटी इंस्टीट्यूट का हो सकता है। For school of public health, इस पब्लिक हेल्थ के स्कूल के लिए a post graduate medical degree जैसे कि M D, D N B in community medicine और पी एस एम फ्रॉम किसी भी, ये भी आपकी किसी भी इंस्टीट्यूट और यूनिवर्सिटी से हो सकती है। ये सारी डिग्रियां कोई भी एक हो आपके पास तो आप अप्लाई कर सकते हैं, या फिर एक post graduate degree M D S के अंदर, और ये conservatives dens dentistry and endodontics from a recognised, ये देखिए ये कुछ फील्ड्स हैं, ये मेडिकल मेडिकल डिग्री जो यहाँ पे बोली गई है ये आपकी आपके हिसाब से आपका प्रोफेशनल होता है, तो आपको इन फील्ड्स के बारे में पता होगा, तो इस फील्ड में आपकी डिग्री होनी चाहिए। अब नंबर ऑफ पोस्ट 98 रहेंगी। अगर कैटेगरी वाइज बात करूँ तो अनरिजर्व कैटेगरी से 36 यानी 36 वैकेंसीज, ओबीसी यानी कि अदर बैकवर्ड कास्ट के लिए यानी पिछड़ा वर्ग के लिए छब्बीस वैकेंसी, छब्बीस ऐसे कैंडिडेट होंगे जो इस कैटेगरी से लिए जाएंगे, सत्रह ऐसे कैंडिडेट होंगे जो एससी से, एसटी से आठ, ईडब्ल्यूएस से ग्यारह। टोटल इंक्लूड करें यहाँ पर, इंक्लूडिंग यहाँ पर चार पोस्ट जो है डिसेबल कैटेगरी की भी हैं जो आपकी कैटेगरी में ही इंक्लूड कर दी गई हैं।
अब हम इसके बाद समझते हैं यहाँ पर कि आपकी जो एज रहेगी और एक्सपीरियंस और क्वालिफिकेशंस रहेंगे वो आपके उनतीस सितंबर तक की डेट के माने जाएंगे। मतलब अगर किसी की एज यहाँ पर 45 से बिलो बोली जा रही है तो अगर मान लीजिए कोई कैंडिडेट 45 का हो रहा है और वो होगा अगर वो ट्वेंटी, ट्वेंटी नाइन सितंबर को हो रहा है तो वो एलिजिबल है। लेकिन अगर वो कैंडिडेट 30 सितंबर को हो रहा है 45 साल का तो भी वो एलिजिबल है। लेकिन अगर वो उससे पहले ही हो गया है, मतलब मान लीजिए कोई कैंडिडेट उनतीस तारीख को ही या उससे पहले ही हो चुका है 45 साल का, तो वो एलिजिबल नहीं है। यानी अभी वो अगर 45 साल से कम है तो Apply कर सकता है, और अगर वो 45 साल का इस डेट के बाद हो रहा है तो भी वो Apply कर सकता है। क्वालिफिकेशंस यहाँ पर मैंने बताया है सबकी डेट्स, यानी कि आप अगर मास्टर डिग्री भी देख रहे हैं तो वो भी उसकी वो भी आपके पास इस डेट तक होनी चाहिए, आपके पास डिग्री मार्कशीट जैसी चीज़ें। और only those candidates who have been declared, इस डेट्स के हिसाब से आपको एलिजिबल माना जाएगा। In case in case result of qualifying exam is declared after, अब मान लीजिए किसी कैंडिडेट की मार्कशीट डिग्री जैसी चीज़ें उसको मिल रही हैं इस डेट के बाद, चाहे एक दिन बाद ही क्यों ना मिल रही हो, तो वो फॉर्म ना भरे क्योंकि वो नहीं ले पाएगा इस जॉब को। The above vacancies are provisional, ये वैकेंसी प्रोविजनल है, मतलब इस वैकेंसी को चाहे तो आगे चेंज किया भी जा सकता है, इसको बढ़ाया घटाया जा सकता है रिक्वायरमेंट्स के हिसाब से। अब यहाँ पर एक गूगल फॉर्म का लिंक रहेगा जो डिस्क्रिप्शन यानी वीडियो के नीचे ही रहेगा, उससे जाके आप इसमें इस जॉब पर Apply कर पाएंगे। फॉर्म की Fees यहाँ पर नॉन रिफंडेबल है। आप Fees भरने से पहले ध्यान रखना कि आपको जॉब चाहिए तभी आप Apply करें, क्योंकि ये Fees वापस नहीं आती है, स्पेशली यहाँ से तो नहीं आएगी, लिखा गया है। और फॉर्म की Fees ऑनलाइन भरी जाएगी। फॉर्म का प्रिंट आप ऑनलाइन, आप फॉर्म का फॉर्मेट ऐसा है, फॉर्म ऑनलाइन नहीं भरा जा रहा है, फॉर्म आप प्रिंट करेंगे, उसका फॉर्मेट अभी बताऊंगा मैं क्या होगा, उसको आप सबमिट कर देंगे, मतलब फिल करके पूरा जो है उसको पोस्ट करना है आपको, मतलब उसको जो है यहाँ से पोस्ट करना होगा और उसकी जो फाइल है उसको आपको अटैच करना पड़ेगा। मतलब मैं आपको बताऊंगा फॉर्म फिल करके जो आप गूगल फॉर्म के अंदर उस फाइल को अटैच करेंगे और साथ में यहाँ पर जो आप Fees भरेंगे वो भी ऑनलाइन भरेंगे। इस फॉर्म की Fees इस जॉब के लिए इसमें आप देखेंगे तो हज़ार रुपये अनरिजर्व कैंडिडेट भर देंगे, और जो रिजर्वेशन कैटेगरी में है और ख़ासकर औरतें या फिर वुमेन कैंडिडेट्स जो भी किसी भी कैटेगरी से हो, चाहे वो वुमेन्स चाहे वो वुमेन जो है किसी अनरिजर्व कैटेगरी से हो या रिजर्वेशन से हो, तो वो फॉर्म की Fees नहीं भरेंगी और बाकी सारे कैंडिडेट्स फॉर्म की Fees भरने वाले हैं। और अब मैं आपको बताता हूँ Fees पेमेंट करनी कैसे है। Fees पेमेंट के लिए आप जा सकते हैं एन ई एफ टी से, एन ई एफ टी के ज़रिए आप Fees पेमेंट कर पाएंगे। जैसे कि आप जानते हैं कि नेट बैंकिंग, यूपीआई बहुत सारे ऑप्शन होते हैं, उनमें से एन ई एफ टी होता है। एन ई एफ टी आपको मिल जाता है, जैसे आप बैंक की साइट पर जाते हैं जहाँ से भी आप पेमेंट करते हैं, वहाँ पे आपको एन ई एफ।
का ऑप्शन मिल जाता है। एन ई एफ टी के ऑप्शन में जाकर आपको बताना है कि आपको क्या करना है। वहाँ पे आप बोलेंगे कि पेमेंट करनी है आपको, तो पेमेंट के लिए आप चुन लेंगे बैंक ऑफ इंडिया को। इस बैंक के अंदर आपको ब्रांच, आपको तातीबंद रायपुर की ब्रांच चूज़ करनी है। उसके बाद आपको अकाउंट होल्डर का नाम AIIMS Raipur चूज़ करना है। फिर अकाउंट नंबर डाल देना है, I F S C code डालना है, M I C R code डालना है और उसके बाद अपना जो पेमेंट का अमाउंट है वो डाल के पेमेंट कर डालनी है। अब वो कैंडिडेट जो सेंट्रल या स्टेट गवर्नमेंट या फिर सेमी गवर्नमेंट या फिर ऑटोनोमस इंस्टीट्यूशन के अंदर या फिर सरकारी किसी भी डिपार्टमेंट के अंदर कहीं ना कहीं कोई कैंडिडेट काम कर रहे हैं आज के टाइम पे, तो वो नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट फिल करके सबमिट करेंगे from the employers at the time of interview. ये इंटरव्यू के समय आपको नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट सबमिट करना पड़ेगा कि आपको कोई ऑब्जेक्शन नहीं है कि आप अभी कहीं और काम कर रहे थे लेकिन अब आप यहाँ काम करना चाह रहे हैं, तो उसके लिए सेल्फ अटेस्टेड फोटोकॉपी आपको डिग्री की या सर्टिफिकेट्स की और मार्कशीट की और एज प्रूफ की, इन सब की आपको जो है एंड और ये आपको इंटरव्यू के समय पे दिखानी है। आपका इंटरव्यू भी होगा यहाँ पर, ये इंटरव्यू जब होगा तब आपको ये सारी चीज़ें दिखानी है, मतलब आपके कास्ट के सर्टिफिकेट्स, डिग्री, मार्कशीट्स और आईडी प्रूफ्स, फोटो, ये सारी चीज़ें जो आप फॉर्म में भी लगाएंगे और वहाँ पर भी दिखाएंगे। और ये सारे Documents ओरिजिनल और प्लस आपकी इसकी फोटोकॉपी दोनों ही आपको दिखाने पड़ेंगे। The interview will be held, interview होगा आपका रायपुर के अंदर, ओनली आपका AIIMS के रायपुर के अंदर आपका इंटरव्यू हो रहा होगा। और यहाँ पर अगर आप बात करें no T A, T A and D A will be paid for attending the interview, मतलब आपको कोई ट्रैवलिंग अलाउंस की, मतलब आप ट्रैवल करके दूसरे राज्य से वहाँ जाएंगे इंटरव्यू के लिए, तो उस ट्रैवलिंग के लिए आपको कोई खर्चा नहीं मिलेगा कि जैसे आप बस, बस से जा रहे हैं, ट्रेन से जा रहे हैं या किसी भी चीज़ से जा रहे हैं, तो वहाँ पे आपको, अ, जो है पैसे नहीं दिए जाएंगे, आपको ट्रैवलिंग अलाउंस नहीं मिलेगा। और डियरनेस अलाउंस मतलब हो जाता है जो महंगाई भत्ता कि आप महंगाई के कारण नहीं जा पा रहे हैं, तो वो भी आपको नहीं मिल पाएगा। आप खुद के ही अपने खर्चे पर वहाँ जा रहे होंगे अपना इंटरव्यू देने। ऐसा भी हो सकता है कि आप इंटरव्यू में, इंटरव्यू में डिस्क्वालिफिकेशन हो जाए, ना मिले, आपके इंटरव्यू के बिहेवियर, आपके परफॉर्मेंस पे डिपेंड हो सकता है, लेकिन ये टी ए डी ए जैसी कोई चीज़ यहाँ पर नहीं मिल रही है। और reserve, reservation category wise central government की तरफ से जो भी होता है वो आपको मिल रहा होगा, और जिनके लिए नहीं होता जैसे अनरिजर्व कैटेगरीज के लिए तो उनको तो नहीं मिलेगा, लेकिन रिजर्व कैंडिडेट्स के लिए, रिजर्व कैटेगरी वाले कैंडिडेट्स को रिजर्वेशन जैसे एज में भी मिलता ही है। एज वाइज मैं बता देता हूँ, जैसे एज में मैंने बोला था कि पै-, अ, पैंतालीस साल, फोर्टी फाइव एज जो है मैक्सिमम थी यहाँ पर अप्लाई करने के लिए। अगर कोई कैंडिडेट पचास साल का भी हो रहा है और अगर वो एस सी एस टी से है तो अप्लाई कर सकता है, मतलब पचास कंप्लीट ना हो, उससे नीचे ही हो। सेम ओ बी सी में कैंडिडेट तीन साल उसको मैक्सिमम मिलेंगे। डिसेबिलिटी में अगर कोई जनरल कैटेगरी है, जैसे जनरल कैटेगरी वाले कैंडिडेट्स का ये सोचना होता है कि यार हमारे को कभी भी रिजर्वेशन नहीं मिलता है, तो एज वाइज जनरल कैंडिडेट को दस साल का रिजर्वेशन मिलेगा, लेकिन वो अगर डिसेबल होंगे, किसी ना किसी डिसेबिलिटी को फेस कर रहे होंगे तभी मिलेगा।
और अगर वो एक नॉर्मल कैंडिडेट हैं और जनरल कैटेगरी में आ रहे हैं तो उनको सेम उसकी उनकी एज 45 मैक्सिमम रहेगी। अब नेक्स्ट यहाँ पर ये है कि एक्स सर्विसमैन और ये जो कमीशन ऑफिसर्स होते हैं इंक्लूडिंग जैसे कि E C Os, S S C C O C Os, फिर गवर्नमेंट सर्वेंट्स जो होते हैं उनको पाँच साल का रिलैक्सेशन दिया जाएगा उनकी एज के अंदर, ये यहाँ लिखा हुआ है। तो इन सबको आप पढ़ सकते हैं। और ये अब अब बात आती है एक्स जो जनरल कैंडिडेट्स होते हैं और अगर वो किसी ना किसी रूप से वीकर होते हैं, मतलब कि वो फाइनेंशियली वो वीक होते हैं, वो पैसों के कारण वीक होते हैं, तो वो लोग ई डब्ल्यू एस कैटेगरी में आते हैं। उनकी, उनके लिए टेन परसेंट वैकेंसी होती है टोटल में से, यानी नाइन्टी एट में से आप समझ सकते हैं नौ से दस ऐसे कैंडिडेट्स होंगे जो ई डब्ल्यू एस कैटेगरी से उनको जॉब दी जाने वाली है ये। और इन कैंडिडेट्स को बोला गया है कि अगर आप इस कैटेगरी में आएँ तो इस कैटेगरी का आप सर्टिफिकेट्स बनवा लें ई डब्ल्यू एस का और वो सबमिट कर दें। अब सर्टिफिकेट आपका सेंट्रल गवर्नमेंट वाला होगा, यानी कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया वाला होगा, जो आप यहाँ पर लगाने वाले हैं। स्टेट गवर्नमेंट वाला आप ना लगाएँ, क्योंकि ये जो है यहाँ पर लिखा भी गया है instruction issued by the government of India, तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया वाला फॉर्मेट फॉलो करें। जैसा कि मैं बताऊं, कैटेगरी सर्टिफिकेट में दो तरह के फॉर्मेट होते हैं। एक होता है, एक तो स्टेट गवर्नमेंट का सर्टिफिकेट्स होते हैं कास्ट के, और एक होते हैं आपके सेमी गवर्नमेंट के भी हो जाते हैं, और, और एक सेंट्रल गवर्नमेंट के होते हैं। तो सेंट्रल गवर्नमेंट वाला ही लगाएं क्योंकि ये ऑल इंडिया वैकेंसी है इस वजह से। और आपका जो ये है, ये आपका इस डेट से पहले ही होना चाहिए, मतलब आपके पास जो है दो हज़ार तेईस से चौबीस के अप्रैल तक का आपके पास इस सर्टिफिकेट का वैलिडिटी होना चाहिए जिसको आप यहाँ पर लगाएंगे। देखिए यहाँ पर लिखा भी गया है, क्या लिखा गया है, E W S certificate must be valid for financial year दो हज़ार तेईस, वो इशू हुआ हो एक अप्रैल दो हज़ार तेईस को या फिर उसके बाद का, तभी वो एलिजिबल रहेगा क्योंकि सर्टिफिकेट एक साल ही चलता है। अब इसके बाद कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, ये सब आप रीड कर सकते हैं यहाँ पर। अब लिखा है if there are no candidate available for the post in a particular category. देखिए आप मान लीजिए जैसे रिक्रूटमेंट पूरी हो गई और देखा गया कि कुछ पोस्ट ऐसी हैं जो कैटेगरी वाइज रखी गई थी कि भाई ई डब्ल्यू एस की थी, ये एस सी की थी, एस सी या एस टी इन लोगों के लिए थी, और वो फील्ड नहीं हो पाई, तो फिर चवालीस दिनों के अंदर यानी फोर्टी फोर डेज़ के अंदर वो वैकेंसियाँ भी फिल हो जाएंगी आपकी मेरिट को देखते हुए कि मेरिट बेस पे कौन आ रहा है उसको देखते हुए फील्ड कर दी जाएंगी, ये सब बताया गया है।
अब मैं आपको ये बताता हूँ कि कौन-कौन से ऐसे डिपार्टमेंट है जिसके अंदर आपकी वैकेंसी रहेगी। यानी AIIMS Raipur के अंदर आपके ये सारे डिपार्टमेंट है अलग-अलग चीज़ों के, इसके अंदर ही आपकी उस डिपार्टमेंट वाइज अलग-अलग कैटेगरी वाइज आप वैकेंसी ले पाएंगे, जॉब ले पाएंगे। सबसे पहले आपका है एनेस्थे-, एनेस्थीसियोलॉजी, ये आपकी इसमें आप छः वैकेंसियाँ रहेंगी और छः वैकेंसियों में अनरिजर्व कैटेगरी की एक वैकेंसी है, ओबीसी की दो है, एससी एक है और एसटी की यहाँ पे नहीं है। यानी इस कैटेगरी में कैंडिडेट, इस डिपार्टमेंट में कैंडिडेट एसटी वाला वैकेंसी नहीं ले पाएगा। और अगर वो एसटी वाला कैंडिडेट चाह रहा है कि वो इसी डिपार्टमेंट में जॉब ले तो वो एक, अ, यूआर कैटेगरी के तौर पर Apply कर दे तो चांस उसके हो जाएंगे कि उसको मिल जाए। तो सेम एक इसी तरीके से एनाटॉमी, एनाटॉमी डिपार्टमेंट जो कि हॉस्पिटल में रहेगा रायपुर के AIIMS में, तो वहाँ पर आपकी दो वैकेंसियाँ निकाली गई जो कि एस सी एस टी हैं। एस सी एस टी होता है आपका schedule caste, schedule tribe, OBC other backward caste, मतलब अनुसूचित जाति, जनजाति और आर्थिक रूप से कमजोर और पिछड़ा वर्ग, ये सारी कैटेगरियाँ होती हैं जो मैंने आपको फुल फॉर्म बताई है। नेक्स्ट आपकी बायोकेमिस्ट्री है, फिर आपकी बर्न एंड प्लास्टिक सर्जरी है, कार्डियोलॉजी है, फिर कार्डियो, कार्डियो थोरेकिक सर्जरी है उस सर्जरी, उसके बाद आपका क्लिनिकल हेमे हेमाटोलॉजी, उसके बाद कम्युनिटी एंड फैमिली मेडिसिन है, उसके बाद dentistry, conservative dentistry and endodontics, ये सारे आपके डिपार्टमेंट्स रहेंगे। जो भी आपका इसमें प्रोफेक्शन हो या फिर आप, आप एक तरीके से इस चीज़ में परफेक्ट हो, आपके पास क्वालिफिकेशंस हो, सर्टिफिकेट्स हो और आप इसी डिपार्टमेंट्स में आप आज तक क्वालिफिकेशंस लेते आए हैं और आगे बढ़ते आए हैं, तो उसके बिहाफ पर आप इस इस डिपार्टमेंट में Apply कर सकते हैं इसके क्वालिफिकेशंस के बेस पर। सेम ई एन टी है, forensic medicine and take toxicology है, और बाकी आपकी इस तरीके से बहुत सारे फील्ड्स यहाँ पर दिख रहे हैं, तो उस हिसाब से आपकी वैकेंसी हैं और कैटेगरी वाइज भी दी गई हैं, तो आप चेक कर सकते हैं। तो टोटल 41 डिपार्टमेंट हैं ये AIIMS Raipur के अंदर, इतने तरह के डिपार्टमेंट होंगे जिसके लिए वैकेंसी रहेगी। आप देख सकते हैं कुछ ऐसे डिपार्टमेंट भी होंगे AIIMS Raipur के जो रह गए हों यहाँ पर, जिनकी रिक्रूटमेंट ना हो रही हो इस कारण से कि वहाँ पे वैकेंसियाँ हैं नहीं, या फिर ऐसा भी हो सकता है कि अभी बहुत सारे ऐसे फील्ड्स के लोग हों जो सोच रहे हों कि यार हमारे डिपार्टमेंट का यहाँ पर नाम ही नहीं मिला हमारे फील्ड से रिलेटेड, तो वो लोग फिर इसमें Apply नहीं कर सकते क्योंकि फिर उनके लिए ये जॉब नहीं रहेगी। अब मैं आपको बताता हूँ ये एप्लीकेशन का फॉर्म है, मतलब आप इस फॉर्म का प्रिंट करेंगे और इसको ही सबमिट करेंगे अपने, अ, गूगल फॉर्म के अंदर। अब गूगल फॉर्म में आपको करना क्या है, जैसे ये एप्लीकेशन फॉर्म है जो कि आप जानते हैं senior resident की पोस्ट के लिए है, और इसमें आप देख सकते हैं जैसे यहाँ पर आपको क्या करना होगा, डिपार्टमेंट का नाम डालना होगा। जैसे मैंने ये आपको ऊपर डिपार्टमेंट्स दिखाए तो उनमें से आप अपना डिपार्टमेंट का नाम डाल देंगे। जैसे मानिए आपने एनाटॉमी में Apply कर रहे हैं तो एनाटॉमी डाला, फिर यहाँ पर अपनी photo affix photo, passport size photo को यहाँ पे कलर्ड फोटोग्राफ आपने यहाँ पे अपना चिपका दिया, पेस्ट कर दिया। उसके बाद उसके बाद आपको यहाँ पर नेम इन ब्लॉक लेटर, मतलब आपको बड़े बड़े लेटर में अपना नाम लिखना है। जैसे मान लीजिए किसी का नाम है, किसी का नाम मान लीजिए रोहन है, तो रोहन क्या करेगा, तो यहाँ पे लिखेगा आर, फिर लिखेगा ओ और एच ए एन, और ये सारा कैपिटल में लिखना है। तो इस तरीके से हो जाएगा। सेम उसके फादर का नाम कैंडिडेट अपना लिखेगा तो कैसे लिखेगा, जैसे उसके फादर का नाम राम लाल है तो वो लिखेगा आर ए एम, तो ये हो गया राम, फिर एक स्पेस छोड़ देना है, फिर उसके बाद यहाँ पे लाल कर देगा एल ए एल। तो इस तरीके से नाम और ये पूरा नाम आ जाएगा। तो इस तरीके से ब्लॉक लेटर में होना चाहिए। ब्लॉक लेटर जैसे ऐसा हो जाता है कि आप मान लीजिए यहाँ पर राम है तो आप उसको आर लिखेंगे, फिर उसके बाद ए भी कैपिटल लिखेंगे और उसके बाद जो एम होगा वो भी कैपिटल ही लिखेंगे। मतलब ऐसा ना करें कि पहला लेटर ऐसे आर कर दिया और उसके बाद छोटा अल्फ़ाबेट में चले गए, ऐसा नहीं करना। ये चीज़ आपकी नहीं होगी, दूसरे तरीके से होगी। तो ब्लॉक लेटर का मतलब ये होता है। तो इस तरीके से आप नाम वाम डाल देंगे। एड्रेस को भी इसी तरीके से डालेंगे। एड्रेस में आपका जो भी ब्लॉक हो, हाउस नंबर हो और पूरा जो भी लोकेशन वाइज एड्रेस हो वो आप डाल देंगे। फिर स्टेट डालेंगे, स्टेट का पिन कोड डालेंगे। जैसे सपोज मानिए कोई कैंडिडेट यहाँ पर अप्लाई कर रहा है छत्तीसगढ़ से, तो यहाँ वो छत्तीसगढ़ डालेगा। फिर वहाँ का जो पिन कोड होगा, सपोज मानिए वहाँ का पिन कोड है one four two two three four, तो ये वो पिन कोड डाल देगा। तो इस तरीके से पोस्टल एड्रेस मतलब डाक का पता, जिस डाक ऑफिस में सबमिट होगा वहाँ का पता, मतलब जो भी आपका पोस्टल एड्रेस, मतलब जो भी आपके पास में नज़दीक में डाक होगा, डाक ऑफिस होगा, वहाँ का एड्रेस डाल देना है, वहाँ स्टेट पिन कोड डाल देना है। और उसके बाद यहाँ पर आप अपना मोबाइल नंबर, फ़ोन नंबर जैसी चीज़ें दे रहे होंगे। यहाँ पर फ़ोन नंबर देंगे ऊपर, फिर नीचे मोबाइल नंबर देंगे, फिर ईमेल आईडी देंगे, डेट ऑफ बर्थ बता देंगे अपनी, और फिर और ये भी फिर ये बता देंगे कि आप कितने साल, कितने महीने और कितने दिनों के हो गए हैं जब फॉर्म की लास्ट डेट चल रही है। मतलब लास्ट डेट जैसे कि उनतीस सितंबर को आप कितने साल के हो गए, कितने महीने और कितने दिन के हो गए एज वाइज। फिर यहाँ पे पूछा गया कि candidate are citizen of India by birth और बाय डोमिसाइल। देखिए दो तरह का होता है, एक तो ये होता है कि इंडिया का ही बर्थ है कैंडिडेट का, या फिर ये होता है कि वो वहाँ का निवासी है। तो दोनों में से आप बता देंगे बाय बर्थ से हैं या फिर डोमिसाइल आपका यहाँ का है, ये चीज़ें बतानी है। फिर if citizen of India by domicile, अगर वो डोमिसाइल है मतलब कि उसका बर्थ इंडिया में नहीं हुआ लेकिन वो इंडिया में ही रहता है, तो उसको डॉक्यूमेंट डॉक्यूमेंट्री एविडेंस लगाने पड़ेंगे। और इसके बाद अगर कोई कैंडिडेट रिजर्वेशन कैटेगरी से होगा तो वो यहाँ पे बताएगा येस नो जो भी हो रहेगा। फिर उसके बाद अगर वो येस करता है तो कैटेगरी का सर्टिफिकेट अपलोड करेगा वो, और जेंडर अपना बताना है कैंडिडेट को, फिर उसको बताना है डिसेबिलिटी है उसको नहीं है। और उसके बाद एजुकेशन क्वालिफिकेशन में कैंडिडेट को यहाँ पे करना है, टेंथ के लिए यहाँ पे बताना है सब्जेक्ट विषय विषय स्पेशलिटी बतानी है उसको यहाँ पे टेंथ की। फिर उसको बताना है उसने टेंथ कौन से स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी से करी, डेट ऑफ और उसने किस डेट पे अपनी टेंथ पूरी करी और किस मंथ और ईयर में उसने अपना फाइनल एग्जाम टेंथ का पास करा, उसके मार्क्स कितने आए टेंथ में, ड्यूरेशन क्या थी। जैसे आप जानते हैं कि टेंथ क्लास एक साल करते हैं, एक साल में पूरी टेंथ क्लास होती है, तो टेंथ लिखेंगे यहाँ पे, एक साल वन ईयर आ जाएगी। मार्क्स जो भी आए वो आ जाएंगे। मार्क्स ऑब्टेन्ड है यानी कि जो मार्क्स आए हैं वो आएंगे यहाँ पे। फिर आ, किस महीने और किस साल में अपना फाइनल अपना एग्ज़ाम दे दिया और बाकी सारी चीज़ें। सेम ट्वेल्थ के लिए भी करेंगे। और सब्जेक्ट स्पेशलिटी मतलब कौन कौन से सब्जेक्ट थे वो आप बता देंगे, टेंथ ट्वेल्थ एमबीबीएस, और एमबीबीएस के बाद यहाँ पे एमडी एमएस इनमें से क्या करा उसके बारे में बताएंगे। और परमानेंट आपका जो है, अगर परमानेंट आपका MCI state registration number जो भी रहेगा वो आप यहाँ डाल देंगे। और इस तरीके से सारी चीज़ें आपको फिल करनी है ये इस तरीके से। और ये सारा आपको जो है गूगल गूगल फॉर्म में अटैच करनी है इस फाइल को, और जो कि पीडीएफ फॉर्मेट में हो। जैसा आप देख रहे हैं जो मैं डॉक्यूमेंट डिस्कस कर रहा हूँ, यहाँ पे आप देखेंगे इस डॉक्यूमेंट का जो भी नाम है, इस नाम के आगे आप यहाँ पे एक चीज़ देख सकते हैं कि ये ये यहाँ पे लिखा है पीडीएफ, यानी एंड में पीडीएफ लिखा है। तो फाइल के अंदर एंड में पीडीएफ हो ना हो तो उसको आप कन्वर्ट कर लें, वीडियो आप जाके देख सकते हैं। अंडरटेकिंग यहाँ पे है, अंडरटेकिंग मतलब अगर कैंडिडेट ये बोल रहा है कि मैंने जो सारी जानकारियाँ दी है फॉर्म के अंदर वो सही है, और अगर गलत हो तो मेरे ऊपर जो भी एक्शंस होते हैं रूल्स के रूल्स के बिहाफ पर वो लिए जा सकते हैं। ये यहाँ पे बता देना है कैंडिडेट को, यहाँ आपने साइन कर देना है, नाम लिख देना है, प्लेस जगह का नाम और डेट डाल के इसको भी सबमिट कर देना है। अब यहाँ पर यह है कि कुछ डॉक्यूमेंट जो है कैंडिडेट को अटैच करने पड़ेंगे अपने एप्लीकेशन फॉर्म के साथ, जैसे कि दसवीं बारहवीं का सर्टिफिकेट कोई भी एक लगा देगा वो, जिससे कि पता लग सके कि उसका जन्म तिथि क्या है, कि वो कब बर्थ हुआ उसका, वो पता लग सके। सेम उसके बाद एमबीबीएस मार्कशीट्स बता ऑल सेमेस्टर की अप्लाई अपलोड करनी है। फिर MBBS BDS degree, फिर internship completion certificate, attempt certificate और फिर स्टेट काउंसिल रजिस्ट्रेशन का सर्टिफिकेट यहाँ पर रहेगा। और कैटेगरी सर्टिफिकेट, एक्सपीरियंस अगर आपको होगा उस फील्ड में तो उसका भी आप लगा सकते हैं सर्टिफिकेट। और ये सारी चीज़ें होंगी और इसको आप लगाएंगे। इसमें आपको यहाँ पे टिक करना होगा, प्लीज़ टिक। तो यहाँ पे लिखा है जो भी आपके पास इनमें से एप्लीकेबल हो उस पर आप ऐसे टिक करते जाएंगे, ऐसे करके टिक करना है, हाँ मेरे पास ये भी है, ये भी है और ये भी है। और इन सब की फोटो और इन सब की कॉपी जो है आपको अटैच, सेल्फ अटैच्ड मतलब खुद से अटैच करनी होगी। तो ये सारी चीज़ें आप कर लेंगे और यही पूरा जॉब के बारे में है। तो मैंने आपको बता दिया है। अब देखिए आप इसमें देख सकते हैं डायरेक्ट इंटरव्यू होगा, कोई एग्ज़ाम नहीं होगा यहाँ पे। आपके पास फील्ड में आप एक्सपीरियंस है उस फील्ड में और सर्टिफिकेट्स हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं। और मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पे गूगल फॉर्म, ये रहा गूगल फॉर्म, इसमें आपका लिखा है कि आप इस जॉब पर अप्लाई करना चाह रहे हैं, तो यहाँ पर आप अपना ईमेल आईडी डाल देंगे, फिर नेम डालेंगे डिपार्टमेंट का, फिर कैंडिडेट अपना पूरा नाम डालेगा, फादर का नाम डालेगा, डेट ऑफ बर्थ डालेगा, जेंडर डालेगा, चाहे वो मेल फीमेल जो भी अप्लाई कर रहा हो कैंडिडेट, फिर mobile number, email ID, category और डिसेबिलिटी है कि नहीं है, पोस्ट ग्रेजुएशन के सब्जेक्ट्स की क्वालि सब्जेक्ट ऑफ पोस्ट ग्रेजुएशन मतलब पोस्ट ग्रेजुएट जब भी उसने करा तो उसके सब्जेक्ट डाल देगा। परमानेंट एड्रेस, एड्रेस डालेगा वो, उसके बाद Fees बताएगा वो कौन सी पे कर रहा है, मतलब हज़ार रुपये वाली या Fees पे ही नहीं कर रहा है क्योंकि वो एक ऐसी कैटेगरी में है एस टी एस सी में। फिर नेक्स्ट वो ट्रांजैक्शन आईडी डाल देगा यहाँ पर, अपनी बैंक ट्रांजैक्शन आईडी जो भी उसकी रहेगी। उसके बाद बैंक, आप जैसे मैंने बोला था आपको बैंक में Fees पेमेंट करने के बाद जो उसकी रिसिप्ट होगी वो आप यहाँ पे ऐड करेंगे, इधर आप उसको पेस्ट कर देंगे, मतलब उसको आप इधर ऐड कर देंगे। वो पीडीएफ फॉर्मेट में होना चाहिए और एक एमबी से कम उसका साइज़ होना चाहिए। मान लीजिए उसका साइज़ इससे ज़्यादा होता है तो उसको आप कंप्रेस कर सकते हैं, उसको साइज़ चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर आपको साइंड एप्लीकेशन फॉर्म की यहाँ पर आपको कॉपी लगानी है साइंड की। देख लीजिए ऐसा ना हो कि वो साइंड ना हो और आप उसको अपलोड कर दें, ऐसा नहीं होना चाहिए। एज प्रूफ के तौर पर आप इसमें टेंथ ट्वेल्थ का सर्टिफिकेट यहाँ अपलोड कर सकते हैं, आई आईडी भी अपलोड कर सकते हैं, कैटेगरी सर्टिफिकेट और बाकी सारी चीज़ें हैं। यहाँ पर आप अपने एम बी बी एस के मार्कशीट्स, डिग्री सर्टिफिकेट्स ये सब अपलोड करेंगे। इस तरीके से यहाँ पे सब अपलोड करने के बाद, नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट अपलोड करने के बाद, अब देखिए आपको बता दूं ये सर्टिफिकेट सारे ज़रूरी नहीं है, कुछ चीज़ें ज़रूरी है, जैसे एड्रेस आपको डालना ज़रूरी है, परमानेंट एड्रेस डालना ज़रूरी है अपना, और पोस्ट ग्रेजुएशन के आपके सब्जेक्ट्स डालने ज़रूरी हैं। फिर जिन पे भी स्टार लगा है वो फील्ड ज़रूर भरना, क्योंकि आप खाली नहीं छोड़ सकते, इसके बिना आपका आगे फॉर्म सबमिट नहीं होगा। ये वाले फील्ड्स जहाँ पर स्टार नहीं दिख रहा वो चीज़ें आप छोड़ सकते हैं। जैसे यहाँ पे जो अटैच करने को बोले जा रहे हैं तो इस अटैच डॉक्यूमेंट में आप स्टार देख रहे हैं यहाँ पे, तो स्टार मतलब ये है कि इनको ज़रूर आप अपलोड करें। जैसे हो सकता है कैंडिडेट को डिसेबिलिटी ना हो तो वो उसके लिए स्टार नहीं है कि भाई ज़रूरी नहीं है आपको डिसेबिलिटी हो, हो तभी आप अपलोड करेंगे। जैसे स्टार वाली चीज़ें तो अपलोड करनी ही है हर कैंडिडेट को। उसके बाद आप इस पर डिक्लेरेशन में टिक करके सबमिट कर देंगे। तो ये पूरा प्रोसेस है Apply करने का, आप इस तरीके से इस जॉब पर Apply कर पाएंगे। तो मैं मिलूंगा अब नए टॉपिक में, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।